हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाने वाले हैं chilli paneer. एकदम रेस्टोरेंट स्टाइल बिल्कुल परफेक्ट chilli paneer बनाएँगे। ये बहुत ही आसान रेसिपी है, इसे कोई भी इजीली बना सकता है, लेकिन इसकी जो मेन चीज़ होती है वो होता है इसके सॉसेस का बैलेंस। जो भी हम इसमें चीज़ें ऐड करते हैं वो एकदम एग्जैक्ट क्वांटिटी में होनी चाहिए। तो आज इन सभी चीज़ों को एकदम एग्जैक्ट क्वांटिटी के साथ डालेंगे और बहुत ही परफेक्ट chilli paneer बनाएँगे। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। Chilli paneer बनाने के लिए हमें चाहिए पनीर। तो ये मैंने ढाई सौ ग्राम पनीर लिया है, इसको थोड़े से बड़े पीसेज में कट कर लेंगे। इसके अलावा मैंने लिया है ये एक प्याज, इसको इस तरीके से डाइस कर लिया है। पीसेस हमें थोड़े बड़े ही रखने हैं। इसके अलावा मैंने लिया है एक कैप्सिकम और दो हरी मिर्ची। मिर्ची को भी थोड़े बड़े टुकड़ों में काट लिया है। इसके अलावा हमें चाहिए रेड और येलो बेल पेपर। अगर आपको ये आसानी से मिल जाए तो आप ले सकते हैं या फिर आप इसकी जगह टमाटर भी ले सकते हैं। तो टमाटर को हम थोड़े बड़े बड़े टुकड़ों में कट कर लेंगे। टमाटर के बीज को हमें अलग कर देना है। तो यहाँ पर हमें जो भी वेजिटेबल्स लेनी है सभी को थोड़े से बड़े बड़े टुकड़ों में काटना है। तो ये मैंने एक मीडियम साइज़ के टमाटर को भी कट कर लिया। तो ये हमारी सारी चीज़ें रेडी हो गई हैं। अब हम chilli paneer बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए एक कढ़ाई में डाल देंगे दो चम्मच ऑयल। फ्लेम को हमें हाई रखना है। जब ऑयल अच्छे से गर्म हो जाएगा तो इसमें डाल देंगे आठ से दस लहसुन की कलियाँ चॉप की हुई। तो लहसुन को मैंने एकदम बारीक काट लिया था, वो इसमें डाल दिया है। अब जो मिर्ची को हमने कट करके रखा था वो भी इसमें ऐड कर देंगे। इसे एक मिनट के लिए सौते कर लेंगे। अब इसमें डाल देंगे प्याज। फ्लेम को हमें पूरे टाइम हाई रखना है। तो मैक्सिमम जो चाइनीज़ डिशेज़ होती हैं वो हाई फ्लेम पर बनाई जाती है। अब जो कैप्सिकम है वो भी इसमें डाल देंगे। अगर आपने यहाँ पर बेल पेपर लिया है तो वो भी आप यहाँ पर साथ में ही डाल दें। टमाटर को हमें थोड़ा सा बाद में डालना है क्योंकि वो बहुत जल्दी से सॉफ्ट पड़ जाता है। अब इसे हम लगातार चलाते रहेंगे। तो इसे दो से तीन मिनट तक हम पकने देंगे। इसे हमें ओवर कुक नहीं करना है। जो सब्जियों का क्रंच है वो बचा रहना चाहिए। अब इसमें डाल देंगे टमाटर। इसे भी एक से दो मिनट तक पकने देंगे। जब ये देखिए हल्की सी गोल्डन लेयर आ जाएगी कैप्सिकम और अनियन पे, बस इतना ही हमें इसे पकाना है। अब हम इसमें बाकी की चीज़ें ऐड कर देंगे। तो हम इसमें डाल देंगे आधा छोटी चम्मच नमक। इसी के साथ इसमें डाल देंगे एक चौथाई चम्मच कुटी हुई काली मिर्च। सभी चीज़ों को मिला लेंगे। फ्लेम को अब यहाँ पर हम लो पर कर देंगे क्योंकि अब हमें यहाँ पर सॉसेज ऐड करने हैं तो बहुत जल्दी से जलने लगते हैं। तो ये मैंने इसमें डाल दिया एक छोटी चम्मच रेड चिली सॉस। अगर आप इसे बहुत ज़्यादा स्पाइसी नहीं बनाना चाहते हैं तो आप रेड चिली सॉस या ग्रीन चिली सॉस को स्किप कर सकते हैं। अब इसमें डाल देंगे ये एक चम्मच सोया सॉस। ये थोड़ा सा गिर गया है तो इसे चम्मच से ऐड कर लेते हैं। तो ये यहाँ पर मैंने आधा चम्मच सोया सॉस और ऐड कर दिया। तो टोटल मैंने यहाँ पर डेढ़ चम्मच सोया सॉस ऐड किया है। अब इसमें डाल देंगे एक चम्मच शेजवान सॉस और दो चम्मच टमाटो केचप।
अब सभी चीज़ों को मिला लेंगे। जब भी हम chilli paneer बनाते हैं तो ये रेसिपी बहुत आसान है, लेकिन इसमें जो सबसे मेन चीज़ है वो हमें जो इसका टेस्ट है उसे बैलेंस करना होता है। सारे जो सॉसेज हैं वो एक एग्जैक्ट अमाउंट में ही डालने चाहिए। अगर हम कोई भी चीज़ बहुत ज़्यादा डाल देंगे या बहुत कम डालेंगे तो हमारी पूरी रेसिपी बिगड़ जाएगी, उसका जो टेस्ट है वो ओरिजिनल नहीं आएगा। अब एक बाउल में डाल देंगे एक चम्मच कॉर्नफ्लावर और फिर इसमें डाल देंगे दो चम्मच पानी। दोनों चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इस मिक्सचर को आप सॉसेस डालने से पहले भी बना कर रख सकते हैं। अब हम इसे chilli paneer में ऐड कर देंगे। सभी चीज़ों को मिक्स कर लेंगे। इसे हमें बस आधा से एक मिनट तक पकाना है। और अब इसमें डाल देंगे ये आधा छोटी चम्मच विनेगर। तो ये जो खाने वाला सिरका होता है वो डाल दिया मैंने। ये हमें बहुत ज़्यादा नहीं डालना है, बस हम आधा छोटी चम्मच ऐड करेंगे। अब जो हमने पनीर के क्यूब्स को कट करके रखा था वो इसमें डाल देंगे और हल्के हाथों से इसे मिक्स कर लेंगे। फ्लेम को हमें यहाँ पर लो टू मीडियम ही रखना है। अब हम इसे दो मिनट तक पकने देंगे। दो मिनट हो गए हैं तो जो पनीर है वो अच्छे से सॉसेस में कोट हो गया है। तो ये हमारी रेसिपी बनके तैयार है। अब लास्ट में हम इसमें डाल देंगे थोड़े से सफ़ेद तिल। हल्के हाथों से इसे एक बार मिक्स करेंगे और बस फ्लेम को बंद कर देंगे। अगर आपके पास स्प्रिंग अनियन हो तो वो भी आप यहाँ पर डाल सकते हैं। अभी मेरे पास अवेलेबल नहीं थी तो मैंने यहाँ पर ऐड नहीं की है। तो ये हमारा chilli paneer बनके तैयार है। आप देख सकते हैं कितना टेम्पटिंग दिख रहा है ये। बहुत अच्छी खुशबू आ रही है इसमें से। ये देखने में जितना टेस्टी है, खाने में उससे भी ज़्यादा डिलीशियस है। जो रेस्टोरेंट वाला chilli paneer होता है ना, बस वैसा ही chilli paneer बना है। तो आप भी इसे एकदम परफेक्ट घर पे बना सकते हैं। बस इस चीज़ का ध्यान रखें कि जो सॉसेज हैं उसकी क्वांटिटी एग्जैक्ट होनी चाहिए। तो फ्रेंड्स, ये थी हमारी आज की रेसिपी। आप भी इसे बना के ज़रूर से ट्राई करें और आपका जो भी एक्सपीरियंस है वो हमें हमारे कमेंट बॉक्स में बताएँ। नेक्स्ट रेसिपी आप कौन सी देखना चाहते हैं ये भी हमें ज़रूर बताएँ। अगर आपको हमारी रेसिपी पसंद आई तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। हमें फेसबुक और इंस्टाग्राम पर ज़रूर से फॉलो करें हमसे जुड़े रहने के लिए। आपसे फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। Thanks for watching.